हेलो फ्रेंड्स, मैं नीतीश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल इन्वेस्ट फॉरएवर में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक स्टॉक से रिलेटेड जिसका नाम है IRCTC। आज लगभग 6 से 7% भागा है, लोग काफी खुश हो रहे हैं। हम यहाँ पर बात करेंगे, न्यूज़ तो आपको पहुँच गई होगी, बट हम बात करेंगे चार्ट से रिलेटेड। चार्ट क्या कह रहा है उससे रिलेटेड बातें करेंगे, कब एंट्री लेनी है, कब एग्जिट लेना है, कब, क्योंकि क्या होता है कि लोग एंट्री ले लेते हैं टॉप पर और फिर फंस जाते हैं, फिर रोते हैं कि हमने यहाँ पर शेयर खरीद लिया, शेयर आज भाग गया, तो लोग यहाँ पर एक्साइटेड होकर यहाँ पर शेयर खरीद लेंगे और फिर ये 2-4 दिन नीचे आएगा तो फिर वो वही लग जाता है कि हाँ शेयर हमने गलत ले लिया, हम गलत फंस गए, हमें स्टॉक मार्केट में फंसाया जाता है। तो यही न्यूज़ आपको आती हुई दिखाई देगी, आ, यही सोच मन में आती हुई भी दिखाई देगी। तो इसे कैसे छुटकारा पाए उस चीज़ के लिए मैं इसका जवाब दूँगा, एज वेल एज 2-3 न्यूज़ है IRCTC से रिलेटेड, उससे रिलेटेड बातें करेंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, रिक्वेस्ट करूँगा इन्वेस्ट फॉरएवर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि इस तरह की वीडियो डेली बेसिस में आए। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें। दूसरा चैनल है इन्वेस्ट नीतीश कुमार, इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए और हो सके तो हमें ट्विटर पे फॉलो करिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए, दोनों जगह पर हम वीडियोस डालते रहते हैं, चार्ट डालते रहते हैं during the market. As well as बहुत सारे लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन को हिट नहीं कर रखा है, बेल आइकन हिट कर लीजिए। बेल आइकन वाले ने काफी लोग हैं जो सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, शायद एक वीडियो ऐसी निकले कि आपकी किस्मत चेंज हो जाए, तो इसलिए फॉलो करिए, वीडियोस को देखिए, बहुत सारी वीडियोस आज भी डाली गई है। आ, तो IRCTC ऑलरेडी मैं कुछ दिन पहले ही वीडियो बनाई है, तब भी मैंने आपको चार्ट से रिलेटेड बताया था। अब और ज़्यादा यहाँ पर चार्ट करने में निखार आता हुआ नजर आ रहा है, उससे रिलेटेड बातें करेंगे। तो सबसे पहले न्यूज़ पर आ जाते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे जी बिजनेस की न्यूज़ है कि यहाँ पर रेलवे है जो क्या 300 टिकट काउंटर दिस ईयर, मतलब इस साल में लगभग अपना बंद करने वाला है। तो क्या प्लान चल रहा है? प्लान ये चल रहा है कि जितने भी यहाँ पर, यहाँ पर टिकट जो बुक होती है, ओके, पूरी की पूरे यहाँ पर जो रेलवे जो काउंटर्स है टिकट के, वो उन्हें बंद कर दिया जाए और उन्हें बंद करके पूरा डिजिटल किया जाए। और डिजिटल जब हो जाएगा, आपको चाहे प्लेटफॉर्म टिकट लेनी हो या फिर आपको किसी कहीं से भी लोकल टिकट लेनी हो या जैसी भी टिकट लेनी हो, सब कुछ आपको यहाँ पर डिजिटली मिलता हुआ नजर आएगा। तो एक ना एक कहीं ना कहीं एक कॉस्ट सेविंग भी होती नजर आएगी, बट इसका नेगेटिव इम्पैक्ट भी कहीं ना कहीं पड़ता हुआ नजर आएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसी हो, ऐसे होते हैं जिनके पास अकाउंट नहीं है और भारत की 100% जो, जो पॉपुलेशन है वो एजुकेटेड नहीं है, तो कहीं ना कहीं इसका नेगेटिव इफेक्ट भी पड़ता हुआ नजर आएगा, एक बात। और पॉजिटिव पड़ेगा बट नेगेटिव साथ साथ याद रखिए, हर चीज परफेक्ट नहीं होती, कुछ ना कुछ नेगेटिव साथ में चलता है। दूसरी बात, निफ्टी 50 होती है, आपको पता ही है, इसका निफ्टी नेक्स्ट 50 होती है, तो निफ्टी नेक्स्ट 50 में यहाँ पर IRCTC आ सकता है, ओके। तो जब यहाँ पर रीबैलेंसिंग होगी शायद निफ्टी नेक्स्ट 50 में ये पर्टिकुलर स्टॉक्स आता हुआ दिखाई देगा। दूसरी बात, तीसरी बात ये कि डेटा साइंस, डेटा का जो ये यहाँ पर जो पूरा का पूरा ये है जो पूरा का पूरा है शेयर, उसमें क्या होता है, जो IRCTC है, आप जब यहाँ पर टिकट बुक करते हैं तो टिकट बुक करने पर क्या होता है, आपका पूरा पूरा डाटा डेटा उनके पास ही जाता है और जब डेटा पूरा उनके पास जाता है तो वो पूरा डेटा हैंडल करते हैं। तो डेटा इस केसेस में उनके पास बहुत ज़्यादा होता है और डेटा डेटा आज की डेट में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। आपके पास देखिए कहीं ना कहीं से कैसे भी कॉल आ जाती होगी, आप सोचते होंगे उनके पास नंबर कहाँ से आया, बट वो डेटा ही होता है जो यहाँ पर एक प्लेसेस से दूसरे प्लेसेस, आप कहीं भी जाते हैं अपना नंबर रजिस्टर करा देते हैं या फिर आप ऑनलाइन जाते हैं, यहाँ पर आपका नंबर जो मांगा जाता है, आपकी ईमेल आईडी मांगा जाता है, नाम मांगा जाता है, तो एक ना इस तरीके से डेटा चला जाता है। तो जब डेटा चला जाता है उस डेटा की काफी वैल्यू होती है और जब इतनी सारी टिकट बुक होती है तो करोड़ करोड़ों लोगों का यहाँ पर डेटा IRCTC के पास है और वो प्लान कर रहा है डेटा बेचने की दूसरी कंपनीज को, दूसरे उसको। तो कहीं ना कहीं इसका पॉजिटिव इफेक्ट तो ये पड़ जाएगा कि एक हजार करोड़ का भी रुपए का वो डेटा है तो इनका पास प्रॉफिट आ जाएगा। बट ऐसे जब डेटा लीक होने लग जाते हैं तो कहीं ना कहीं याद रखिए क्या होता है, इस केसेस में फ्रॉड होने के भी चांसेस रहते हैं। तो याद रखिए पॉजिटिव नेगेटिव दोनों साथ में चल रहा होता है। तो आप हमें देखना होगा कि किस तरीके से IRCTC उस चीज को टैकल करती है। तो इसी न्यूज की वजह से कि डेटा बेचा जाएगा हजार करोड़ रुपए का और यहाँ पर ये सब काउंटर बंद कर दिए जाएंगे, तो ये शेयर आज के दिन में छह से सात परसेंट भागता हुआ दिखाई दिया। रिजल्ट मैंने ऑलरेडी आपको बता दिए थे कि रिजल्ट ये है और लास्ट टाइम जब ये शेयर गिरा था आपको पता ही है किस वजह से गिरा था, ओके। और यहाँ पर आप देखेंगे एफ I S की सेलिंग लगातार यहाँ पर होती हुई दिखाई दी है, डी I S की भी सेलिंग यहाँ पर लगातार होती हुई दिखाई दी है। तो ये आपको कुछ पॉइंट्स है जो आपको देखने होंगे। पब्लिक की होल्डिंग लगातार बढ़ती हुई नजर आती है, जब पब्लिक की होल्डिंग बढ़ती है ये और बड़े-बड़े लोग निकलते हुए नजर आते हैं तो कहीं ना कहीं नेगेटिव चांसेस होते हैं। एज वेल एज ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, मतलब यहाँ पर गवर्नमेंट स्टॉक्स है तो गवर्नमेंट स्टॉक्स है तो ओ एफ एस भी आ सकता है, रूल्स और रेगुलेशन भी साथ साथ चेंज हो सकते हैं। तो ये कुछ नेगेटिव पॉइंट्स इसके साथ में जुड़ते हुए नजर आते हैं। तो केवल कि मोनोपोली स्टॉक्स है, मोनोपोली स्टॉक्स है, यही माइंड में मत रखिए, ये भी माइंड में रखिए कि गवर्नमेंट स्टॉक्स है और गवर्नमेंट स्टॉक्स ऐसे होते हैं कि वो चल जब चलते हैं तो सही चल जाते हैं और नहीं चलते तो याद रखिए चाइनीज माल की तरह है। आ, आपको आपको न केवल क्या मिलेगा, डिविडेंड जरूर मिलेगा, बट डिविडेंड के अलावा ग्रोथ नहीं मिलेगी और जब तक ग्रोथ नहीं है स्टॉक मार्केट में आप पैसा कमाने आए हैं तो याद रखिए फिर कुछ भी नहीं है। तो अच्छा पैसा बन सकता है, नो डाउट ऑलरेडी बना है, अच्छी बात है। यहाँ पर देखिए शेयर अच्छा खासा पैसा बना के दिया है, बट सब चीज यहाँ पर आपको सोच के चलनी है और क्योंकि मार्केट में एक से एक बेहतरीन शेयर और अभी भी मौजूद है। अब बात करते हैं चार्ट से रिलेटेड। चार्ट में अगर हम जाते हैं और देखते हैं तो यहाँ पर जब ये चार्ट बन रहा था तब मैंने आपको बताया था ये लाइन को क्रॉस करना बहुत जरूरी है। इस लाइन को इसने क्रॉस किया और क्रॉस करने के बाद आप देख सकते हैं एक अच्छी खासी यहाँ पर जो मैंने टारगेट दिए थे, ओके, इस वाली पर्टिकुलर लाइन के यहाँ पर जो मैंने आपको ये टारगेट दिए थे वो टारगेट अचीव होते हुए नजर आए आज के दिन में।
यहाँ पर देखिए, और फिर मैंने बताया था कि इस आपको कुछ भी करना है इसी पर्टिकुलर लाइन में के खत्म होने के बाद ही करिएगा। आज देखिए तेजी हुई, तेजी होके क्या हुआ, तेजी होके हुआ कि यहाँ पर टच किया, और ये कौन सी लाइन है, ट्रेंड लाइन है, और ट्रेंड लाइन को देखिए इसने टच करके चुपचाप नीचे आ गया और यहाँ पर बंद हो गया। कल के दिन में अगर इसे तेजी करनी है, 723 का लेवल है, इसे निकालना जरूरी है। इसे निकाला तो तेजी होती हुई दिखाई देगी, और वो तेजी कहाँ तक जाएगी, ये तेजी यहाँ तक जाएगी। ओके, तो यहाँ पर एक्साइटेड होके पहली बात माल नहीं खरीदना। दूसरी बात, कोई भी चीज लगातार ऊपर नहीं आती। मैं हमेशा कहता हूँ अगर ये चीज नीचे आ जाती है तो उस केसेस में आप यहाँ पर इन्वेस्ट करने की सोच सकते हैं। छह सौ चौवालीस, छह सौ पैंतीस के आसपास आ जाती है तो दोबारा बाइंग करने के बारे में आप सोच सकते हैं। और यहाँ पर एक पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, कौन सा, दो पैटर्न बता, बता दूंगा। एक तो यहाँ पर, अ, यहाँ पर फॉलिंग, अ, एक तो फॉलिंग वेज बनता हुआ नजर आ रहा है, देखिए ये लाइन और ये वाली लाइन, तो ये फॉलिंग वेज बन रहा है। फॉलिंग वेज जब भी बनता है एक पॉजिटिव सिग्नल, सिग्नल होता है कि यहाँ पर शेयर अब भागता हुआ नजर आएगा, तो फॉलिंग वेज बन रहा है। एज वेल एज यहाँ पर एक पैरेलल चैनल भी बनता हुआ नजर आ रहा है। ओके, यहाँ पर देखिए ये एक चैनल और एक ये चैनल, तो पैरेलल चैनल भी बनता हुआ नजर आ रहा है। तो पैरेलल चैनल जब बनता है तो इस केस में क्या होता है, इस केस में ये होता है कि, अ, इस पर्टिकुलर लेवल को निकालना बहुत जरूरी होता है। अगर इस पर्टिकुलर लेवल को निकाला, ओके, यहाँ पर देखिए एक लाइन ये, एक लाइन ये, तो इस पर्टिकुलर लेवल को मतलब यहाँ से ब्रेकआउट हुआ तो तेजी होती हुई नजर आ सकती है, और जो कि इसे आगे की तरफ जाएगा, बट साथ में रेजिस्टेंस भी खड़ा हुआ है। एज वेल एज एक पैटर्न और बना था जिस जो मैंने आपको बताया था, ये बना था ट्रायंगल। जब ये ट्रायंगल बना था तो इस केसेस में मैंने आपको बता दिया कि तेजी होगी, तो हमने नीचे से ही पकड़ लिया था शेयर, फिर उसके बाद भागता हुआ नजर आ रहा है। तो इसी तरीके से आपको ट्रेड लेना है, चीजें समझनी है। तीन तीन पैटर्न बता दिया, देखिए पैरेलल पैटर्न बता दिया, ट्रायंगल बता दिया, फॉलिंग वेज बता दिया, वो भी एक ही पर्टिकुलर स्टॉक्स में। तो इसी तरीके से चीजें समझनी है, सीखनी है। टेक्निकल की प्लेलिस्ट बना रखी है उसे देख लीजिए, बहुत सारी चीजें उसमें ऐड करनी है, वो मैं धीरे धीरे ऐड करूंगा। और यहाँ पर रेजिस्टेंस ये है, चीजें अगर भागी तो यहाँ तक लगभग 20% के रिटर्न आपको और मिल जाएंगे। ओके, और अगर चीजें नीचे आती है, गिरती है, तो यहाँ पर आप बाइंग करने की सोच सकते हैं और उस केस में अच्छे खासे रिटर्न और मिल जाएंगे। तो यहाँ पर ऊपर चढ़ के नहीं, जब चीजें नीचे आए उस टाइम यहाँ पर इन्वेस्ट करेंगे, पैसा बनेगा। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। वीडियो अच्छी लगी और लाइक कमेंट शेयर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, दूसरे चैनल को भी यहाँ पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे नितेश कुमार को, as well as Twitter Instagram पे फॉलो करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, कोई क्वेरीज हो तो। Thank you so much, God bless.